नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 4 नवंबर 2023 दिन शनिवार की Choghadiya मुहूर्त। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन Choghadiya मुहूर्त की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं शनिवार की Choghadiya मुहूर्त। सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर पैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के पाँच बजकर चौंतीस मिनट पर। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर छब्बीस मिनट तक और राहु काल का समय रहेगा सुबह नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर बयालीस मिनट तक। दिन की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट से नौ बजकर बीस मिनट तक। चर चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर चार मिनट से एक बजकर सत्ताईस मिनट तक। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर एक बजकर सत्ताईस मिनट से दो बजकर उनचास मिनट तक। लेकिन इस समय वारवेला भी लग रही है और वारवेला के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा दोपहर दो बजकर उनचास मिनट से चार बजकर बारह मिनट तक। अमृत चौघड़ियों के समय सभी प्रकार के शुभ एवं मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। रात की शुभ चौघड़ियाँ इस प्रकार रहेंगी। लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर चौंतीस मिनट से सात बजकर बारह मिनट तक। लेकिन इस समय कालात्रि भी लग रही है और कालात्रि के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। शुभ चौघड़ियों का समय रहेगा रात के आठ बजकर उनचास मिनट से दस बजकर सत्ताईस मिनट तक। अमृत चौघड़ियों का समय रहेगा रात के दस बजकर सत्ताईस मिनट से बारह बजकर पाँच मिनट तक। चर चौघड़ियों का समय रहेगा रात के बारह बजकर पाँच मिनट से एक बजकर तैंतालीस मिनट तक और लाभ चौघड़ियों का समय रहेगा पाँच नवंबर की सुबह चार बजकर अट्ठावन मिनट से छह बजकर छत्तीस मिनट तक। लेकिन इस समय कालात्रि भी लग रही है और कालात्रि के समय किए गए शुभ एवं मांगलिक कार्य फलदायी नहीं रहते, इसलिए इस मुहूर्त को त्यागना ही उचित है। तो ये थी जानकारी शनिवार के Choghadiya मुहूर्त की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।